जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर और आपसे बता दें, हाई स्कूल में 50 दिनों में 1.30 यानी एक लाख तीस हज़ार से अधिक शिक्षकों की भर्ती की vacancy, क्या पैटर्न होगा, किस तरीका से होगा, संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ मिल जाएगा। 100 अंकों की परीक्षा के आधार पर बीपीएससी से चयन होगा। 100 अंकों का परीक्षा पूछा जाएगा, कितना प्रश्न होगा, किस सब्जेक्ट से होगा, क्या पैटर्न होगा, संपूर्ण जानकारी मिलेगा, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। सबसे पहले बता दें, वित्त विभाग से वेतन निर्धारित होकर 10 दिनों में शिक्षा विभाग को आएगा, हो जाएगा। हाई स्कूल में 50 दिनों में 1.30 लाख यानी एक लाख तीस हजार से अधिक शिक्षकों की भर्ती की vacancy निकाल दी जाएगी। आगे देखिएगा, इस साल के अंत तक शिक्षकों की नियुक्ति की घोषणा सरकार ने की है। हाई स्कूल में एक लाख तीस हजार से अधिक शिक्षकों की भर्ती के लिए vacancy मई अंत तक या जून में आएगी। वित्त विभाग से शिक्षकों का वेतन निर्धारित कर शिक्षा विभाग को फाइल 10 दिन में के अंदर भेजी जाएगी। परीक्षा पैटर्न और syllabus आदि भी इसी महीने तय हो जाएगी। हाई स्कूल में पुराने नियमित शिक्षक और नियोजित शिक्षक में से दोनों के बीच का लगभग वेतन तय होगा। विद्यालय अध्यापक कैडर के लिए हाई स्कूल शिक्षक मूल वेतन बत्तीस हज़ार से लेकर चौंतीस हज़ार के बीच रहने की संभावना है। पहले हाई स्कूल के शिक्षकों की vacancy आएगी, जबकि प्रारंभिक स्कूल के शिक्षकों की नियुक्ति के लिए vacancy इसके बाद आने की उम्मीद है। सबसे पहले आपको बता दें, ऐसा क्यों किया जा रहा है, ऐसा क्यों लेट किया जा रहा है, तो इसका कारण यह है कि हाई स्कूल से ये 24 वाला चुनाव देख लिया जाए और बाकी इस जो vacancy दिया जाएगा उससे 25 वाला चुनाव देख लिया जाएगा। आजकल वो राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार हो, उनको केवल अपने चुनाव से मतलब है, किसी को किसी अभ्यर्थी से, किसी बेरोजगार से, किसी युवा से कोई मतलब नहीं है। ये बात मैं कड़ी शब्दों में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि देखा जा रहा है रेलवे का vacancy हो या बिहार में जो भी सीट खाली हो, बीएसएससी हो या पुलिस विभाग में हो या दरोगा हो या सिपाही चालक के हो, अभी तक नहीं आ रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं। जबकि प्रारंभिक स्कूल के शिक्षकों की नियुक्ति के लिए vacancy इसके बाद आने की उम्मीद है। सरकार ने सभी घोषणा की है कि इस साल शिक्षकों की नियुक्ति कर देनी है, इसलिए विद्यालय अध्यापक नियुक्ति नियमावली की अधिसूचना जारी होने के बाद ही सभी प्रक्रिया तेजी से हो रही है। आगे देखेंगे, शिक्षक चयन के लिए बीपीएससी एक परीक्षा ले, लेगा। माना जा रहा है कि वस्तुनिष्ठ परीक्षा 100 अंकों की होगी, इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। संभावना है कि परीक्षा के आधार पर चयन के लिए आरक्षित वर्ग का कट ऑफ 45% जबकि सामान्य वर्ग के लिए कट ऑफ पचास प्रतिशत रखा जा सकता है। हालांकि जल्द इस पर स्पष्ट सहमति बन पाना बन जाएगी। हाई स्कूल में शिक्षकों के लिए इंटर व स्नातक के प्रश्न पूछे जाने की संभावना है, जबकि प्रारंभिक स्कूल के शिक्षकों के लिए syllabus मैट्रिक और इंटर स्तर के होंगे। परीक्षा में निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। हाई स्कूल में शिक्षकों के कुल पद में से 35% महिला शिक्षक शिक्षक के लिए आरक्षित होगी, यानी एक लाख तीस हज़ार के हिसाब से पैंतालीस हज़ार पाँच सौ पद महिलाओं के लिए आरक्षित होगा। हाई स्कूल में विषयवार vacancy होगी। S C S C S T पिछड़े वर्ग, अत्यंत पिछड़े वर्ग के साथ ही आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए भी आरक्षण का प्रावधान होगा। यहाँ पे देखिएगा, हाई स्कूल में शिक्षकों के लिए बीएड या एमएड के साथ एसटीईटी उत्तीर्ण होना अनिवार्य। हाई स्कूल में शिक्षक के लिए बीएड या एमएड के साथ एसटीईटी उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। प्रारंभिक स्कूल के शिक्षक पद के लिए डीएलएड के साथ टीईटी या, या ctet उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय के मूल कोटि एवं स्नातक कोटि के विद्यालय अध्यापक तथा माध्यमिक विद्यालय में उच्च माध्यमिक विद्यालयों में विषयवार अध्यापकों के अलग अलग संवर्ग होंगे। ये सभी संवर्ग जिला स्तर पर होंगे। यहाँ पे देखिए चालीस से पचास हज़ार तक होगा शिक्षकों का वेतन। हाई स्कूल के शिक्षक का मूल वेतन बत्तीस से चौंतीस हज़ार के हिसाब से डीए और एच आर ए आदि जोड़ने पर लगभग पैंतालीस से पचास हज़ार रुपये प्रति माह सैलरी होगी। प्रारंभिक स्कूल के शिक्षकों की मूल सैलरी सत्ताईस हज़ार से उनतीस हज़ार रुपये की दर से प्रति माह प्रारंभिक वेतन चालीस से पैंतालीस हज़ार होगा। यहाँ पे देखिए और हो सकती है। नियोजित शिक्षक बीपीएससी की परीक्षा में सफल होते हैं तो इनका वेतन नए शिक्षक से अधिक होगा। नियोजित शिक्षक यदि बीपीएससी की परीक्षा में उत्तीर्ण होते हैं तो नया शिक्षक जो होंगे उनसे इनका वेतन अधिक होगा, यानी कि इनका पचास हो सकता है, पचपन हो सकता है, साठ हो सकता है। यहाँ पे देखिएगा बीपीएससी केंद्रीकृत तरीके से होगा आवेदन। बीपी बीपी बीपीएससी के अधिकारियों के अनुसार शिक्षकों की रिक्ति मिलने के एक माह के अंदर ही आवेदन लेने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। पंद्रह दिन के रिक्त मिल गई तो मई के अंत तक vacancy जारी कर दी जाएगी। मेरिट के आधार पर चॉइस होगा। आवेदन लेने से लेकर चयन की प्रक्रिया बीपीएससी शिक्षा विभाग की सहमति से अंतिम रूप तय करेगी। बीपीएससी केंद्रीकृत तरीका से आवेदन लेगा। यहाँ पे देखिए छः माह पूर्व शिक्षा विभाग को मिले थे आ, मिले थे ये पद और बढ़ेंगे। देखिए उच्च माध्यमिक में आपका नवासी हज़ार सात सौ चौंतीस मिला था। माध्यमिक स्कूल में यानी नौ व दस के लिए चौवालीस हज़ार एक सौ तिरानवे मिला था। और प्रारंभिक स्कूल में अस्सी हज़ार दो सौ संतावन पद मिला था। तो ये आप देख सकते हैं। और एक बात बता दें, जो भी अभ्यर्थी हैं उनको मैं बता दूं, यदि आप किसी भी कॉम्पिटिटिव Exam की तैयारी करते हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, लोगों में शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।